लौकी से तो आपने बहुत सारी सब्ज़ियाँ बनाई होगी, लेकिन लौकी को ऐसे अगर बनाएँगे तो घर में अगर कोई लौकी नहीं भी खाता है, वो भी मांग मांग कर खाएँगे। इतना टेस्टी है। तो यहाँ पे मैंने ये लौकी ली है। लौकी को खरीदते वक्त ऐसे थोड़ा दबा के देखना। अगर ऐसे इजीली ये दब जाए तो वो लौकी बहुत ही बढ़िया होता है। मतलब हार्ड लौकी बिल्कुल भी लेना नहीं है। तो ये पूरा लौकी मैं यूज़ नहीं करूँगी, इसे मैं काट लूँगी और आधा हिस्सा हटा दूँगी। ये बाकी आधे से ही हमारा पूरा सब्ज़ी बन जाएगा और पीछे का डंठल हटा के इसे छील लूँगी। लौकी को मैंने पहले से ही अच्छे से धो के लिया है। तो छीलने के बाद या काटने के बाद इसे हमें धोना नहीं है। और काटने के बाद ये आधा लौकी अभी करीबन आधा किलो होगा। और लौकी को छीलने के बाद थोड़ा ऐसे टेस्ट करके भी देख लेना, क्योंकि कभी-कभी लौकी कड़वा भी होता है और कड़वा लौकी से सब्ज़ी का टेस्ट खराब हो जाता है। ये मीठा है तो अभी इसे ऐसे गोल गोल काट लेंगे। तो थोड़ा चौड़ाई पे ही इसे काटना है, बहुत पतला इसे नहीं काटेंगे। ये देखिए, इतना सा मोटा रहेगा। और अब बीच का जो ये सॉफ्ट वाला पार्ट है, इसे ऐसे काट के निकाल देंगे, लेकिन इसे फेंकना नहीं है, इसी सब्ज़ी में ही इसे यूज करेंगे। ये देखिए, और ये देखिए, ये बिल्कुल ऐसे एक रिंग जैसा बनेगा। तो अब ऐसे ही बाकी के पीसेस को भी तैयार कर लेंगे। और अब इन सबको मिक्सी में डालेंगे और बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी डालना नहीं है। और इन लौकी के रिंग्स में डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और करीबन एक बड़ी चम्मच तेल। अब मसालों से इन रिंग्स को अच्छे से कोट कर लेंगे और ऐसे कोट करने के बाद इसे थोड़ी देर रेस्ट कर लेंगे। तो ये लौकी थोड़ा बहुत सॉफ्ट भी हो जाएगा, लेकिन कोटिंग आप थोड़ा अच्छे से करना, मतलब रिंग्स के अंदर बाहर सारे जगह पे ये मसाले अच्छे से लगना चाहिए। और अभी इसे 8 से 10 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। और तब तक इस बोल में लेंगे एक कप बेसन, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच किचन किंग मसाला, एक छोटी चम्मच नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, एक छोटी चम्मच अजवाइन, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग और एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सारे चीजों को अच्छे से मिलाएँगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक ठीक सा बैटर बना लेंगे। ये बैटर बहुत ज्यादा पतला नहीं होगा। तो अभी लगभग एक चौथाई कप पानी डालूँगी और इसे अच्छे से मिलाने के बाद अभी इसे थोड़ी देर फेंट लेंगे। इसे ऐसे एक ही डायरेक्शन में फेंटने से इससे हवा इसमें भरेगा तो ये काफी ज्यादा फ्लफी भी हो जाएगा। तो ज्यादा पानी अगर आप पहले ही डाल देंगे तो ये बैटर और भी ज्यादा पतला हो जाएगा। ये देखिए बैटर थोड़ा फूल चुका है और क्वांटिटी भी इसका पहले से थोड़ा ज्यादा इंक्रीज हुआ है। तो अभी इसमें ये पेस्ट को डाल देंगे। जो लौकी के बीच वाले सॉफ्ट पार्ट को मैंने पेस्ट बनाकर रखी थी वो, और इसे अच्छे से बेसन के साथ मिला लेंगे। और इसे मिलाने के बाद देखिए, ये और भी ज़्यादा पतला हो चुका है। इसीलिए मैंने पहले थोड़ा पानी यूज़ की थी। और अब इस पैन में ये मैरिनेट की हुई रिंग्स को ऐसे डाल देंगे। एक बार में जितना आएगा उतना ही रख देंगे। और तेल को मैंने यहाँ पे हल्का सा गर्म कर ली है और अभी फ्लेम लो पर ही है। तो ये सारे रिंग्स को डालने के बाद जो मैंने बेसन की बटर बनाई है, इसे ऐसे हर रिंग्स के बीच में डालकर भर देंगे। इस बैटर को बनाने के बाद रेस्ट करना नहीं है और सोडा वगैरह भी डालना नहीं है। अच्छे से फेंट लेंगे तो ये वैसे भी सॉफ्ट ही बनेगा। और सारे लौकी को फील करने के बाद अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पहले नीचे से अच्छे से सेक लेंगे। और अब इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल ऐसे डाल देंगे, इससे ये ऊपर से भी थोड़ा बहुत सेट हो जाएगा और फिर इसे पलट देंगे और ये दूसरे तरफ़ को भी फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को हमें यहाँ पे लो मीडियम पर रख के ही इसे फ्राई करना है, इससे लौकी बहुत अच्छे से सॉफ्ट बन जाएगा। ये देखिए, दोनों तरफ़ से ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है और लौकी के रिंग्स भी अभी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है। तो अभी इसे और तेल में रखना नहीं है, अच्छे से छान के निकाल लेंगे और ऐसे ही बाकी के पीसेस को भी फ्राई कर लेंगे। और अब ग्रेवी के लिए मिक्सी के जार में तीन टमाटर को ऐसे काट के लेंगे। ये मैंने तीन मीडियम साइज़ की टमाटर ली है और इसमें आज हम प्याज का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो टमाटर के साथ में डालेंगे ये एक इंच कटा हुआ अदरक, छह से सात लहसुन की कलियाँ, छह से सात काजू, एक बड़ी चम्मच मगज, थोड़ी सी धनिया पत्ती को ऐसे तोड़ के डालेंगे। और ये मैंने दो बड़ी चम्मच फ्रोज़न नारियल ली है। आप चाहे तो फ्रेश नारियल को भी कद्दूकस करके ले सकते हैं, लेकिन नारियल का बुरादा लेना नहीं है और इसमें हमें पानी भी नहीं डालनी है। टमाटर के जूस से ही ये अच्छे से पिस जाएगा। और अब फ्राई की हुई तेल में से ही करीबन दो बड़ी चम्मच तेल फिर से पैन में लेंगे और साथ में डालेंगे दो दालचीनी का टुकड़ा और दो हरी इलायची। एक बार इसे तेल में चला लेंगे, इसे इसका फ्लेवर तेल में अच्छे से आ जाएगा। और अब ये सारे टमाटर की पेस्ट को इसमें डाल देंगे और करीबन एक चौथाई कप पानी से इस जार को धोकर भी डाल देंगे। इससे बची कुची पेस्ट भी हमारी वेस्ट नहीं होगी। और अब एक बार इसे चला लेंगे मतलब पानी को अच्छे से मिला लेंगे और डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और अच्छे से इन मसालों को मिला के इसे बीच बीच में चलाते हुए भून लेंगे। इसमें से जब तक ना तेल रिलीज़ करे, तब तक हमें इसे मीडियम फ्लेम पर भूनना है। आप चाहे तो ये सारे सूखे मसाले को थोड़ा बहुत गर्म पानी में मिलाकर भी इसे डाल सकते हैं। इससे मसाला और भी जल्दी से भून जाएगा और कलर और टेक्सचर भी और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा।
ये देखिए, मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है और कलर भी देखिए काफ़ी चेंज हो चुका है। तो अभी इसमें मैं करीबन एक कप गुनगुना पानी डालूँगी और साथ में आधी छोटी चम्मच गरम मसाला भी और अच्छे से इन्हें मिला देंगे। कोई भी ग्रेवी बनाए, आप पानी को ऐसे थोड़ा गर्म करके ही डालना, इससे ग्रेवी का टेस्ट और टेक्सचर दोनों सही रहता है। और अब ये सारे फ्राई की हुई लौकी को इसमें डाल देंगे। लौकी को डालने के बाद इसे हमें चलाना या फिर पलटना नहीं है, क्योंकि लौकी ऑलरेडी कुक्ड है। बस ग्रेवी में अच्छे से डुबो देंगे और इसे ग्रेवी के साथ तीन चार मिनट पका लेंगे। इससे ग्रेवी का स्वाद लौकी में बहुत अच्छे से आ जाएगा। तो अभी पैन को लो फ्लेम पर करके ढक देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और ये देखने में आपको जितना टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में ये उससे भी ज़्यादा टेस्टी बना है। तो दोस्तों, लौकी के ये बिल्कुल अलग तरह की स्टफ्ड मसाला करी आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताना। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।